दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. आज संडे है और मैं हाजिर हूँ sunday comment box लेकर के। मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो Sundar Bihar चैनल के ऊपर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसी दिन जवाब देने के लिए। दोस्तों, अगर कोई सवाल ऐसा है जिसको समझाने के लिए समय चाहिए, हम अपने व्यूअर को अच्छा से समझा सके तो उसको हम comment box में शामिल करते हैं ताकि हमारे व्यूअर को आसानी हो जाए समझने के लिए। तो दोस्तों, आपके मन में भी अगर कोई सवाल है तो प्लीज़ हमसे सवाल कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपको आपके सवालों का जवाब देने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला कमेंट किनका है। पहला सवाल है राजेश केने की तरफ से, लिखते हैं कि बहुत बड़ी पो, pothiya मछली को पकड़ने का चारा बताइए। देखिए सर, जहाँ बड़ी बड़ी pothiya मछली है उसको शिकार करने के लिए और छोटी pothiya को शिकार करने के लिए चारा में थोड़ा सा बदलाव होता है। अगर बड़ी pothiya मछली है तो समझ लीजिए कि उसको मांस भी खाना पसंद है। मांस से मतलब है मेरा कि वो ऐसा चीज़ है जैसे केचुआ हो गया या दूसरा चीज़ हो गया, लेकिन हम केचुआ का शिकार इस्तेमाल सब लोग पसंद नहीं करते हैं pothiya मछली के लिए। तो इसके लिए सबसे बेहतर आपको राय दूंगा, अगर आपको संभव है तो थोड़ा सा मुर्गी का स्किन ले लीजिए, यानी मुर्गी का चमड़ा ले लीजिए और उसको आप पीस दीजिए बिल्कुल बारीक, या कूट दीजिए, बिल्कुल बारीक कूट दीजिए और उसको गेहूं के आटा में मिला दीजिए। उसके अलावा थोड़ा सा उसमें फूड कलर मिलाइए। फूड कलर जो खाने में डालने के लिए कलर होता है, जो पुलाव पुलाव में आमतौर से डाला जाता है, जिसको जो रंग होता है वो वाला रंग ले लीजिए और बिल्कुल थोड़ा सा मिलाइएगा ताकि आपका चारा थोड़ा कलर में आ जाए। तो इससे क्या होगा कि मछली ज़्यादा अट्रैक्ट होती है और बड़ी वाली pothiya मछली का शिकार होता है। ये बेहतर तरीका है सर। हम लोग हमेशा जब कोई मछली का शिकार नहीं कर रहे होते हैं तो इसी मछली का शिकार करते हैं। आप भी शिकार कीजिए, हमारे तरफ कॉमन है, बहुत सारे लोग इससे शिकार करते हैं और आसानी से शिकार होता है। Thank you sir. अगला कमेंट है राजू आर्यन की तरफ से, लिखते हैं कि भाई मांगुर fish का बेस्ट बताओ, बेस्ट बेट बताओ, और क्या पठान मछली fish गर्मी में kya khati hai और क्या बेट है अच्छा। देखिए सर, ये दोनों का चारा अलग है, मांगुर का अलग अलग चारा है और पठान मछली का अलग चारा है। मांगुर मछली का अगर शिकार करना चाहते हैं, अगर बड़ी मांगुर मछली है, दो किलो एक किलो की इस तरह की मांगुर मछली है, तो फिर आप छोटा स्नेक हेड का इस्तेमाल करें जो दो इंच तीन इंच लंबा हो, तीन इंच से ज़्यादा लंबा नहीं लीजिएगा। और क्या करेंगे, आप इसको हुक में लगाएंगे, इसका पीठ की तरफ से सेंटर में लगाएंगे। लगाने के बाद से आप इसको पानी में फेंक देंगे। अगर आप चाहते हैं कि रात को शिकार करने के लिए तो ये बेहतर है। आप रात को क्या करें, दस पंद्रह हुक में चारा लगा कर के जगह जगह पर फेंक दीजिए और सुबह खूब सुबह आइए, आ करके देखिए मांगुर मछली कैसे पकड़ी है सब। लेकिन अगर छोटी मांगुर मछली है, 100-200 ग्राम की मांगुर मछली है, तो आपको इसका छोटा पीस लगाना पड़ेगा और छोटा हुक इस्तेमाल करना पड़ेगा। स्नेक हेड को काट कर टुकड़ा टुकड़ा कर दीजिए और छोटा छोटा टुकड़ा हुक में लगा करके या तो आप दिन को शिकार कर सकते हैं बबलर के साथ में, या रात को पानी में, मतलब शाम को आप machhli ka chara लगा करके पानी में डाल करके सुबह आइए, मछली पकड़ के ले जाइए। लेकिन इसके अलावा आपने पूछा है कि पठान मछली का शिकार करने के लिए गर्मी के मौसम में पठान मछली का शिकार करना चाहते हैं तो आप मिर्गल मछली का इस्तेमाल करें, उसका टुकड़ा टुकड़ा कर करके आप हुक में लगाएं। दूसरा तरीका मुर्गी का आंत है। मुर्गी का आंत अगर आपने सीधा उसके होल के अंदर से डाल करके हुक में पहनाया है तब आप सक्सेस नहीं होंगे। उसके लिए आपको करना पड़ेगा कि दो इंच तीन इंच लंबा आप मुर्गी का आंत काटिए, दस पंद्रह पीस काटिए और एक हुक में कम से कम पाँच छः पीस लगाइए। यानी कि आपको ऐसे लगाना है कि मुर्गी मुर्गी का आंत जो है उसका एक सिरा आप हुक में पहनाते जाइए और ऐसे पहनाइए कि बाकी हिस्सा उसका नीचे लटका हुआ होना चाहिए। तो इस विधि से आप मांगुर मछली का नहीं पठान मछली का शिकार कर सकते हैं। लेकिन मांगुर मछली के लिए आप स्नेक हेड का इस्तेमाल करेंगे, छो, छोटा स्नेक हेड का। अगर बहुत ज़्यादा छोटी मांगुर मछली है, जैसे सौ ग्राम की है या उससे भी छोटी मछली है, तो आप स्नेक हेड का छोटा छोटा टुकड़ा करके जो fishing hook है उसके नोक पर लगाइए और पानी में डाल करके शिकार कीजिए, तो ये बेहतर तरीका है। बस बड़ी मछली है तो बड़ा चारा लगाइए, छोटी मछली है तो छोटा छोटा चारा। लेकिन bowal मछली के लिए यानी पठान fish के लिए जो तरीका हमने बताया, दो तरीका, ये दो दोनों तरीका कामयाब है। कोई भी तरीका जो आपको आसान लगता है आप इस्तेमाल कीजिए। Thank you sir. अगला कमेंट है सलाउद्दीन टेक्निकल टिप्स के तरफ से। लिखते हैं कि सर चरगा मछली और garai मछली कटिया से कैसे पकड़े, इसका ट्रिक बताइए और चारा के बारे में बताइए, किस जगह ये पकड़ती है, किस समय पकड़ती है। देखिए सर, इसमें थोड़ा सा ट्रिक है। अगर आप चाहते हैं कि garai या चरगा मछली पकड़ने के लिए, जिसको इंग्लिश में स्नेक हेड बोलते हैं या सोल या सोली मछली बोलते हैं, बहुत से जगह उसको बोलते हैं, तो इस मछली का शिकार करने के लिए बेहतर तरीका सुबह या शाम को है। यानी खूब सुबह आप शिकार कीजिए या तीन बजे के बाद, शाम को तीन बजे के बाद आप शिकार कीजिए। तो दोनों तरीक़े से शिकार करेंगे, लेकिन इसके लिए आप चारा क्या इस्तेमाल करेंगे, सबसे बेहतर चीज़ है। अगर छोटी छोटी स्नेक हेड है, सौ ग्राम से छोटी है, तो इसके लिए है घोंघा। आप घोंघा को तोड़िए, तोड़ करके उसके अंदर बॉडी के अंदर देखेंगे, आप देखेंगे वाइट वाला जो मांस होता है उसको छोटा छोटा टुकड़ा लगाइए। जितनी छोटी मछली है उतना छोटा टुकड़ा लगाइए, बड़ी मछली है तो बड़ा चारा लगाइए।
अगर 100 ग्राम से छोटी है स्नेक हेड या चरंगा या 200 ग्राम तक की होगी तो भी इस चारा से आ जाएगी। लेकिन अगर बड़ी स्नेक हेड है, बड़ी चरंगा मछली है, एक किलो डेढ़ किलो, तो इसके लिए आपको शिकार करने के लिए pothiya मछली का इस्तेमाल करना पड़ेगा। लेकिन इसके साथ में एक चीज़ और ख्याल रखना पड़ेगा सर, जहां आप शिकार कर रहे हैं वहाँ शांति होना चाहिए, मतलब शोर शराबा नहीं होना चाहिए। बहुत से जगह लोग वहाँ पर भीड़ लगाएंगे, हल्ला गुल्ला करेंगे तो फिर मछली वहाँ से भागेगी और चारा पकड़ने से डरेगी। तो अगर आप अकेले शिकार कर रहे हैं तो समझ लीजिए आपके वारे न्यारे हैं। लेकिन ज़्यादा भीड़ इकट्ठा करके आप शिकार करेंगे तो शिकार तो मिलेगा लेकिन कम मिलेगा। तो इसको, इसका ख्याल करिए और ख्याल करके शिकार कीजिए। उम्मीद करता हूँ सर आपको ज़रूर शिकार मिलेगा। और प्लीज़ हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, आप इसको बबलर के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं या धान के खेत में आप टपका, जिसको टपका बोलते हैं, चारा लगा करके टप टप पानी के अंदर डाल करके साउंड हम निकालते हैं तो उससे मछली पकड़ती है। दोनों तरीक़ा से आप शिकार कर सकते हैं। Thank you sir. तो दोस्तों video काफ़ी लंबा हो रहा है। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए thank you, शुक्रिया, धन्यवाद।